जय हिंद फ्रेंड, EG Polytechnic में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। जैसा कि फ्रेंड्स हम लोग पढ़ रहे हैं WWE की ड्राइंग और ये फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़ाई जाती है Civil engineering को। तो यदि फ्रेंड्स आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बहुत ही आसानी वे में आपको पूरी ड्राइंग्स कंप्लीट करा दी जाएगी। और इसके पहले वाले जो वीडियो हैं वहाँ पर आप जाकर पीछे प्लेलिस्ट बनी हुई है उसमें देख सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन में क्या दे रखा है, ड्रा और एक फ्रेंड्स बहुत बेहतर वे में समझ में आएगा, चाहे आरएल के फॉर्म में दिया हो चाहे उसे भी किसी भी तरह दिया हो, बहुत ही आसानी से समझ में आएगा आपको। Draw the x section of zoned type dam. देखिए टॉप वाइड ऑफ डैम पाँच मीटर दे रखा है, आरएल ऑफ बेड दो सौ मीटर दे रखा है, RL of top dam पच्चीस मीटर, ठीक। अप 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 स्ट्रीम में स्लोप इतना रहेगा, डाउन स्ट्रीम में स्लोप इतना रहेगा, आरएल एफ एस लेवल में इतना मीटर है, ठीक। नोट ये आपका जो डैम है जितने जोन में बटेंगे उस जोन में कहीं सिल्ट कहीं क्ले, क्ले कहीं सिल्ट कहीं कोर्स ग्रेवल एंड सैंड देकर उसे पिचिंग करनी रहती है, ठीक। तो चलिए हम लोग चलते हैं स्क्रीन की तरफ। सबसे पहले हम लोग एक लाइन खींच लेते हैं। लाइन सीधी होनी चाहिए, यहाँ से कैसे सीधी लाइन खींच लीजिए पैरेलल, ठीक। फिर आप यहाँ से यहाँ से कैसे लाइन खींच लीजिए, यहाँ से सीधी लाइन आप लोगों ने ऐसे खींच ली, ठीक। एक ऐसी आप लोगों ने सीधी लाइन खींच ली, इसे बोलते हैं, आप क्या बोलेंगे इसे, nature surface level, nature surface level, ठीक। ये आपका नेचर सरफेस लेवल हो गया, ठीक। अब आप देखेंगे क्वेश्चन उठाएंगे कि आपका जो है कि देखिए टॉप वाइड ऑफ बेड का जो आरएल दिया है, आरएल ऑफ बेड देखिए दो सौ मीटर दे रखा है, ठीक। तो आप यहाँ पर लिख देंगे, यहाँ पर आरएल मतलब एक साइड में ऐसे कहीं पर भी आप लिख सकते हैं आरएल इज इक्वल दो सौ मीटर, ठीक ठीक। तो यहाँ पर आप दो सौ आरएल लिख देंगे, ये आपका <coughs> सॉरी आरएल ऑफ बेड है, सॉरी हाँ आरएल ऑफ बेड आप यहाँ पर दो सौ मीटर लिख दिए यहाँ पर, ठीक। अब देखिए आपको यहाँ पर इसकी हाइट नहीं दे रखी होगी, हाइट की जगह ऐसा ही कुछ देता है, जैसे यहाँ पर देखिए आरएल ऑफ टॉप डैम, आप देखें आरएल ऑफ टॉप मतलब टॉप डैम की जो वाइड है इतना दे रखा है, और आरएल के फॉर्म में आपको जो दे रखा है आरएल ऑफ टॉप डैम, मतलब इस आरएल की जो टॉप की यहाँ से यहाँ तक की ये ऊंचाई है, हाइट जिसे आप बोलते हैं, ये यही पच्चीस मीटर है, ठीक। तो सबसे पहले तो हम लोग अब स्केल मान लें, अब हम लोग को एक्चुअल बनाने आए, ठीक। तो हम लोग स्केल मान लेते हैं वन अपन चार सौ, ठीक, फोर हंड्रेड भी आप कर सकते हैं जो भाई इंग्लिश मीडियम वाले होंगे, ठीक। सभी प्रोसेस तो इंग्लिश में ही है फ़िलहाल। चलिए देखते हैं हम लोग। तो अब हमको स्केल की ज़रूरत पड़ी क्योंकि ये पच्चीस मीटर आएगा तो पच्चीस मीटर तो हम लोग बना नहीं पाएंगे। अब इसे देखिए पच्चीस है, ये मीटर से सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए आप हमने हंड्रेड से गुणा कर दिया, ठीक। अब इसमें हंड्रेड से गुणा करें, अब चार सौ से भाग दीजिए अपनी ड्राइंग शीट पे बनाने के लिए, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आ रहा है। सिक्स पॉइंट टू फाइव आ रहा है। तो यहाँ से हम सिक्स पॉइंट टू फाइव इसकी हाइट जो है कि लेंगे। देखिए यहाँ से आप इसकी सिक्स पॉइंट टू फाइव जो है कि हाइट मेजरमेंट कर लीजिएगा, ठीक। सिक्स पॉइंट टू फाइव, सिक्स देखिए यहाँ पर टू और वन टू फाइव यहीं पर आ जाएगा ये, ठीक। यहाँ पर कुछ आ गया। तो यहाँ पर ये आने के बाद जो है आप यहाँ से एक लाइन खींच लीजिए, यहाँ तक हो गया। अब यहाँ पर आप चाहें तो इस पर लिख सकते हैं अपना कि हम लोग मतलब इसे पच्चीस मीटर उठाए हैं, मतलब यहाँ से यहाँ तक की हाइट है पच्चीस मीटर, ठीक, पच्चीस मीटर ये हो गया आपका, ठीक। अब देखिए आपका टॉप दे रखा है, टॉप वाइड ऑफ डैम, मतलब जो है डैम की ऊपरी चौड़ाई कितनी है, तो डैम की ऊपरी चौड़ाई है आपकी पाँच मीटर, तो पाँच गुणे आप दो जीरो बढ़ा लीजिए वैसे ही हो जाएगा, ठीक। भागे चार सौ कर लीजिए तो वन पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर आ जाएगा, वन पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक, यानी बारह एम एम के करीब आ जाएगा। तो बारह एम एम के करीब आ जाएगा। तो देखिए बारह एम एम के करीब आएगा, तो यहाँ पर ये कुछ आप ऐसे करके इसे खींच दीजिएगा, ठीक, बारह एम एम के करीब है, यहाँ से ऐसे आप खींच लीजिएगा, ठीक। चलिए यहाँ तक हो गया। अब आपको देखिए इधर जो स्लोप देना है, इधर भी स्लोप देना है, अप स्ट्रीम डाउन स्ट्रीम, ठीक। तो इधर अप स्ट्रीम का जब आप स्लोप देते हैं तो ये अप स्ट्रीम का स्लोप होता है थ्री रेशियो वन का, ठीक। देखिए यहाँ पर यू <clears throat> ऑब्लिक बनाया गया, लिखा गया स्लोप थ्री इंटू वन, यानी आप जो है कि देखिए इसका फॉर्म होता है एच इंटू वी, यानी आप एक मीटर यदि हॉरिजॉन्टल वर्टिकल चलेंगे तो तीन मीटर वर्टिकल चलेंगे। तो हम लोग जब हॉरिजॉन्टल मतलब वर्टिकल चलेंगे पच्चीस मीटर, ठीक, तो हॉरिजॉन्टल चलेंगे कितना, पच्चीस दूना पचास तीन पचहत्तर मीटर, ठीक। अब यहाँ से यहाँ तक पचहत्तर मीटर, रुकिए थोड़ा सा, हम लोग थोड़ा सा इसे डैम के जो टॉप का जो है कि यहाँ से यहाँ तक हम इसे लिख ले सकते हैं कि मतलब कितना है, ठीक। थोड़ा सा मुझे खांसी आ रही है तो आप लोग इसे कंप्रोमाइज़ करिएगा।
और देखिए हम लोग बहुत बेहतर में बनाना सीख जाएंगे डैम जोनेट टाइप का, ठीक। परेशान होने की मतलब कोई ऐसी बात नहीं है। सिक्स मीटर है, कितनी, फाइव मीटर है, फाइव मीटर है, ठीक। इसी हिसाब से आप इसी के लाइन के पैरेलल करते हुए, ठीक, इस लाइन के पैरेलल एमडी को कस लीजिएगा और यहाँ पर एक पॉइंटिंग कर लीजिए, एक पॉइंटिंग यहाँ पर कर लीजिए, ठीक। और यहाँ से नीचे भी यहाँ से ये दूरी शो करिए कि मतलब कितनी है। क्यों अभी हम बता रहे हैं पच्चीस तिया पचहत्तर जो हम लोग किए हैं, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर किए हैं, तो हम लोग पचहत्तर की दूरी मेजर कहाँ से करेंगे उसके सिलसिले में ये सब लिखा जा रहा है, ठीक। देखिए बच्चे यहाँ से मेजर करते हैं, बच्चे यहाँ से मेजर करते हैं, ठीक। आपको करना चाहिए यहाँ से मेजर, ठीक। ठीक, यहाँ से आपको मेजर करना चाहिए। आज वीडियो को बहुत ट्रिम करनी पड़ेगी क्योंकि मुझे खांसी आ रही है। तो देखिए पच्चीस या पचहत्तर, अब हम लोग यहाँ से स्लोप देंगे इसका, ठीक। अब हम लोग जब स्लोप देंगे इसका, देखिए स्लोप देंगे तो यहाँ से जब स्लोप देंगे तो अभी हम लोग दे रहे हैं जो है कि डा अप स्ट्रीम की तरफ, ठीक, अप स्ट्रीम की तरफ दे रहे हैं स्लोप। तो थ्री रेशियो वन, आप थ्री जो है हॉरिजॉन्टल चलेंगे, वन वर्टिकल, वर्टिकल दूरी से आप गुणा कर देंगे तो आपका हॉरिजॉन्टल निकल के चला आएगा। तो पच्चीस में तीन से गुणा करेंगे तो पचहत्तर हो जाएगा, पचहत्तर मीटर में पचहत्तर मीटर हो जाएगा, ठीक। पचहत्तर, पचहत्तर गुणे, सॉरी पचहत्तर गुणे यदि सौ करेंगे आप तो पचहत्तर कर दीजिए, डबल जीरो कर लीजिए, सेंटीमीटर में आ जाएगा, ठीक। चार सौ से भाग दीजिए, अट्ठारह दशमलव सात पाँच, ठीक। यहाँ तक सभी को समझ में आएगा, नो डाउट किसी को कोई। आपका अठारह दशमलव सात पाँच सेंटीमीटर आया था तो आप मेजर करिए यहाँ से, ये अट्ठारह हो गया, ये पाँच हो गया, पाँच छः सात, ठीक। देखिए फिर से इस पॉइंट से आपको मैच करना है, मतलब यहाँ से दूरी लेनी है। देखिए यहाँ तक हो गया ना, आपको दिख पा रहा होगा। देखिए ये हो गया पाँच छः सात, अट्ठारह दशमलव सात का हमको खींचना था, ठीक। तो हम लोग यहाँ से कर लेते हैं यहाँ पर पॉइंटिंग, ठीक। करने के बाद हम लोग यहाँ से इसे स्लोप दे देंगे यहाँ से, ठीक ना। किसी को कोई प्रॉब्लम यहाँ तक तो नहीं होनी चाहिए, यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक। हो गया। यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी थी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी जो है, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी थी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी है, ठीक। तो ये पचहत्तर मीटर थी आपकी। कन्वर्ट करने के बाद आएगा, उसे नहीं लिखना है, बस ऐसे आप लिख देंगे पचहत्तर मीटर। ये चूँकि आपका ये अप स्लोप था, अब इधर हमको बनाना है डाउन स्लोप, ठीक। तो आई होप कि सबको समझ में अच्छे से अच्छे आ रहा होगा डाउन स्लोप कैसे बनाना है, ठीक। तो आई होप कि अगर यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए और शेयर भी करिए, ठीक। अब देखिए इसी दूरी का हमको इधर भी स्लोप लेना है। हम जो है डैम की जब irrigation में पढ़ाए थे आपको, irrigation वाला मतलब नहर का जब पढ़ाए थे कैनाल का, तो उसमें बहुत अच्छे वे में हम स्लोप लेने का तरीका बताएं। जो लोग कंटिन्यू वीडियो देख रहे होंगे उनको बहुत अच्छे वे में आ रहा होगा समझ में, ठीक। फिर देखिए वही सेम प्रोसेस इसका यहाँ पर तीन गुना किए हैं, यहाँ पर दो गुना करना है बस। तो यहाँ पर पच्चीस दूना पचास कर लीजिए आप, पचास ऐसे कर लीजिए, पच्चीस दूना पचास हो जाएगा आपका। पचास इसे सेंटीमीटर से करने के लिए इसमें दो जीरो और जोड़ दीजिए, सेंटीमीटर में आ गया, चार सौ से भाग दे दीजिए, ठीक, चार सौ से भाग दीजिए, बारह साढ़े बारह आ गया, ठीक। अब आप यहाँ से मेजर करेंगे, ये जो पॉइंटिंग आप लगाए हैं यहाँ से, यहाँ से मेजर करेंगे, साढ़े बारह कहाँ आ रहा है आपका, ठीक। तो यहाँ से पॉइंटिंग से साढ़े बारह देखिए आपका यहाँ पर आ रहा है, साढ़े बारह यहाँ, ठीक। यहाँ आने के बाद तो आप इसको ऐसे स्लोप देंगे, इसको जो है कि आप ऐसे स्लोप देंगे, ठीक। यहाँ से जो है कि आप ऐसे इसको स्लोप देंगे, यहाँ से इसको ऐसे स्लोप देंगे, ठीक। इसको ऐसे यहाँ से स्लोप देंगे, ऐसे देने के बाद यहाँ से आप इसकी दूरी फिर लिख दीजिए कि दूरी कितनी है, यहाँ से कितना कितना दूरी यहाँ से है, ठीक। तो यहाँ से आप अपनी ये दूरी यहाँ पर मेजर करने के बाद जो है कि लिख लीजिएगा। और यहाँ से दूरी आपकी पचास मीटर आई थी चूँकि, ठीक। आपने दूरी कैसे मतलब हम लोग मेजर किए हमने आपको बताया, ठीक। पचास मीटर आप यहाँ पर लिख लेंगे अपना, पचास मीटर लिख लेंगे आप यहाँ पर, पचास मीटर, ठीक। और यहाँ का देखिए सेम प्रोसेस अभी आप लोगों ने ऐसे कर लिया, हम लोगों ने सभी दूरियों को लिख ली। ये आपका डाउन स्लोप, ये अप स्लोप, अप स्ट्रीम, ये डाउन स्ट्रीम, ये अप स्ट्रीम, देखिए, ठीक। दो संबंध है वन, ठीक, ये आपका थ्री संबंध है वन, ठीक हो गया ना। अब तो किसी को कोई प्रॉब्लम अब यहाँ तक, यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ओके। अब हम लोग आगे चलते हैं। देखिए अब आपका जो मतलब इधर देख लीजिए, हम लोगों ने यहाँ से इसको यहाँ पर मैच करा, यहाँ से आपकी यहाँ तक की दूरी आई थी, ठीक, पचहत्तर मीटर। तो यहाँ से यहाँ तक हम लोगों ने मैच करा लिया यहाँ से, ठीक। फिर वही सेम प्रोसेस हम लोग इधर भी किए हैं, बस इधर देखिए थोड़ा सा देखना क्या आपको कि इसमें जो है देखिए यहाँ से हम लोग मेजर किए हैं, यहाँ से तो आपका यहाँ से यहाँ तक ही आया था पचास मीटर, जो आप कन्वर्ट करेंगे साढ़े बारह सेंटीमीटर आएगा, साढ़े बारह सेंटीमीटर से हम लोग मिला लिए। अब देखिए इधर कुछ रिक्वायरमेंट वगैरह कुछ नहीं है, अब हम लोगों को जो जो भी करना है कुछ सब इसी पे करना है और यहीं तक करना है, ठीक। तो आइए अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप इसके एम्बैंकमेंट के टॉप या बांध के टॉप के बराबर एक ऐसे डॉटेड लाइन बनाइए, ऐसे डॉटेड, ऐसे डॉटेड जो है कि लाइन बनाइए, यहाँ से ऐसे डॉटेड लाइन बना लीजिए, ठीक। डॉटेड लाइन बनाने के बाद अब आप क्या करेंगे फ्रेंड्स कि देखिए आपको क्वेश्चन में आपको दे रखा होगा कि आपका एफएस लेवल कितना है, तो एफएस लेवल 220 मीटर है, 220 में दो जीरो और कर सेंटीमीटर में आ गया, 400 से भाग दे दीजिए, 55 आ गया, ठीक। आपका कितने लोग इस बात से सहमत है कि 55 ऐसे ही लिया जाएगा या ऐसे ही हम लोग करेंगे बनाएंगे, तो जो भी ऐसा करेगा ब्रो उसका एक गलत है। लॉजिक क्या है, देखिए यहाँ से आपका बेड लेवल इतना है, ठीक, आपका जो बेड लेवल का आरएल इतना दे रखा है, तो अब इसके बाद जो ऊपर बनेगा तो प्लस इसी में जोड़ा जाएगा ना, इसी के ऊपर जोड़ा जोड़कर उसे बनाया जाएगा, ठीक। तो यहाँ से जो ये आप बीस है केवल बीस ही लेंगे, ठीक। देखिए आप ऐसी न करिएगा, यहाँ पर जो बीस है ये बीस लेंगे, चूँकि ये आर एल के फॉर्म में है, ठीक ना। आपको बेड लेवल का आर एल दे के ये दे रखा है दो सौ मीटर, ये आपका बेड लेवल पर 200 मीटर है। आप इसके ऊपर जितना भी दीजिएगा बीस मीटर तीस मीटर, तो बीस तीस मीटर आपका इसे ऊपर नीचे होगा, ठीक। तो आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे, ठीक। तो यहाँ से देखिए ये आपका बीस तो ऑलरेडी है ही, फिर दो जीरो और कर दें, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे चार सौ से भाग दे देंगे, ठीक, चार सौ से भाग देंगे, ये आपका देखिए पाँच सेंटीमीटर आ गया, ठीक, पाँच सेंटीमीटर आ गया। तो यहाँ से आप पाँच सेंटीमीटर जो है अपना देखिए कहीं से मेजर कर लीजिए, आप कहीं से भी अपना पाँच सेंटीमीटर जो है कि मेजर कर सकते हैं। भाई पाँच ही सेंटीमीटर आया है ना, पाँच सेंटीमीटर आया है, तो यहाँ से हम लोग पाँच सेंटीमीटर अपना ये मेजर कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोगों का पाँच सेंटीमीटर आ रहा है, ठीक, यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर, थोड़ा सा बैक कर लीजिए, जितना बैक करेंगे उतना अच्छे वे में आ जाएगा, ठीक। यहाँ से पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर यहाँ पर आ गया, ठीक, पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर आने के बाद देखिए यहाँ से आप फिर ऐसे ऐसे आप कर लीजिए, यहाँ से ऐसे, यहाँ से ऐसे करने के बाद ठीक, यहाँ से आप ऐसे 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 डॉटेड कर सकते हैं। डॉटेड करते हुए फ्रेंड्स आप अपना जो है कि ऐसे कर लीजिएगा यहाँ तक। ये आपका जो फ्री बोर्ड है, ठीक। अब यहाँ से आप इसकी दूरी दिखा दीजिए पहले कि यहाँ से यहाँ तक कि इसकी मतलब दूरी कितनी थी, जो कि कोई मतलब कंफ्यूज ना हो, एफ एस लेवल, ठीक। यहाँ से आप लिखिए पहले F S L I R L के फॉर्म में है ना, R L F S level 220 metre, 220 metre हो गया आपका, ठीक। चलिए अब यहाँ से देखिए इसको फ्री बोर्ड देना है, तो यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होती है इसे फ्री बोर्ड कहते हैं हम लोग, ठीक। तो हम लोग थोड़ा सा इधर इधर कर लें, इधर करके ही अपना फ्री बोर्ड यहाँ पर लिख लेंगे अपना यहाँ से, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे ये हमारा फ्री बोर्ड होगा, ठीक, इसे बोलेंगे फ्री बोर्ड, ठीक, फ्री बोर्ड लिखेंगे इसे। तो ओके फ्रेंड्स, देखिए इधर का जो सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, ठीक। हम लोगों ने अपना एफ एस लेवल दिखा दिया, फ्री बोर्ड दिखा दिया, ये सब अपना जो कि दिखा दिया। अब हमको देना है इसलिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका बचा इसमें <coughs> जोन बचा है, ठीक। तो आप जोन कैसे देंगे वो हम देखिए बता रहे हैं अभी आपको। तो देखिए हम जोन कैसे देंगे आप हम बता रहे हैं आपको। जो सबसे पहले देखिए आपका जो होगा कि बीच में इधर आपका होगा वन जोन, ठीक। चलिए मैं लिखता ही चल रहा हूँ। तो हम लोग सबसे पहले टू वाला जोन बना लें, चूँकि इसमें दस मीटर दे रखा है, ठीक। टू जोन वाला हम लोग बना लेंगे, टू जोन, ठीक। तो टू जोन में टू वाला जोन बीच में बनेगा। देखिए one zone, two zone, three zone, okay, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक। और यहाँ पर हमें केवल लिखना है जोन, बस यहाँ पर भी लिख देंगे थ्री जोन। और यहाँ पर थोड़ा सा बनाना पड़ेगा क्योंकि दस मीटर दे रखा है, तो दस मीटर को पहले कन्वर्ट कर दीजिए स्केल पे। तो स्केल पे कन्वर्ट करते हैं दस मीटर को, तो दस मीटर तो ऑलरेडी जो होगा दो जीरो और बढ़ा देंगे तो ये सेंटीमीटर में आ जाएगा। चार सौ से भाग देंगे आपकी स्केल पे बनाने लायक आ जाएगा। टू पॉइंट फाइव दे रखा है, ठीक, यानी पच्चीस एम एम, ठीक, पच्चीस एम एम दे रखा है। तो आप इसके सेंटर से बारह एम एम इधर, बारह एम एम इधर पर पॉइंटिंग कर लीजिए पहले, ठीक, बारह एम एम इधर, बारह एम एम इधर आप पॉइंटिंग कर लीजिए, ठीक। देखिए यहाँ से बारह एम एम पे यहाँ से पॉइंटिंग ऐसे मिला मत दीजिएगा, पॉइंटिंग करना अभी बस, ठीक। यहाँ से ये यहाँ पॉइंटिंग कर लीजिए, ठीक। अब देखिए पॉइंटिंग करने के बाद जो है मतलब इस छोर को इससे मिलाना है, ठीक, और छोर को इससे मिलाना, सॉरी क्योंकि हमें आ रही खांसी, ठीक। चलिए यहाँ से देखिए हम लोग इसको ऐसे मिला लेते हैं, ठीक, और इसके बाद हम लोग जो है कि इसको मिला लेते हैं, ठीक।
इसको जो है ऐसे मिला लेते हैं, ठीक। और हम लोग 45 डिग्री पर कर लेंगे इसमें हैचिंग, ठीक। ये देखिए आपका जीरो पे सेट है, ये 45 पे गया, ठीक, 45, ठीक। तो 45 पे गया तो देखिए यहाँ से हम लोग ऐसे एक ऐसी लाइनिंग खींच रहे हैं, ठीक। फिर एक यहाँ से एक ऐसी लाइन खींचिएगा, पास पास कर लेंगे तो और बेहतर होगा, जितना पास कर लेंगे, ठीक। यहाँ से कैसे, ठीक, 45 डिग्री पर, फिर 45 डिग्री पर, ठीक। इसके बीच की जो दूरियां वो लगभग समान होनी चाहिए। इसका मतलब कोई वो डाटा में आपको देगा नहीं कि नहीं ये समान ही करके दिखाओ, ठीक। बशर्ते दिखने में समान दिखें तो बेहतर होगा, ठीक। प्रॉपर एमडी के बेस से वीडियो बनाई जा रही है आपकी, ठीक। अभी तो आप एक लाइन मतलब एक साइड से कर रहे हैं, अभी दूसरी साइड से भी करना है, ठीक। देखिए लीपा पोती भी करना चालू कर रही है, ठीक। थोड़ा मेरी तबीयत ख़राब है इसलिए आप लोग थोड़ा कंप्रोमाइज़ करें, और खांसी वांसी के ज़्यादा सुनाई देंगे आपको ये सब चीज़ें, ठीक। देखिए एक साइड से हो गया, ठीक। आप ये अब आप चाहें तो इस साइड से भी ऐसे करते हुए आ जाएं, ठीक। इस साइड से भी आप चाहें तो करते हुए ऐसे, ठीक, ऐसे करते हुए ऐसे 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 करते हुए बनाते हुए नीचे की तरफ आना है, ठीक। इसे यदि आप चाहें तो आप वीडियो रोककर अपने से बना सकते हैं इसे, ठीक। चलिए अब आपका बच गया है एक दिखाना है आपको हाइड्रोलॉजिकल ग्रेडियंट लाइन, ठीक। तो आप उसे भी दिखा लीजिए। चलिए यहाँ से देखिए ये जो होता है आपका यहाँ, ये जो है यहाँ से आपको दिखाना रहता है हाइड्रोलॉजिकल ग्रेडियंट लाइन जो है यहाँ से ए यहाँ से यहाँ से देखती है, यहाँ से आप जो है कि यहाँ से यहाँ पर ये आप लिख देंगे H G L, H G L hydrological gradient line, ठीक। चलिए ये आपका बन गया। अब हम लोग को देखिए इसमें आपका ये आपने क्या बनाया है, आप जोन पहले जो है कि लिख लीजिए। ये आपका जो है कि एक जोन हो गया, ये आपका दूसरा वाला जोन है, ठीक, ये आपका जो है कि दूसरा वाला जोन है, ये आपका थर्ड जोन होगा, ठीक, ये आपका थर्ड जोन होगा, ठीक। यहाँ पर ये आप देख पाएंगे, ये आपका फर्स्ट जोन, ये थर्ड जोन, ये सेकेंड जोन, ठीक। अब देखिए फर्स्ट जोन सेकंड जोन में क्या क्या है सभी आप लिख दीजिए। फर्स्ट जोन यहाँ पर लिखेंगे ऐसे, फर्स्ट जोन, फर्स्ट जोन में लिखेंगे आप जोन नंबर फर्स्ट, इसमें देखिए लिखा गया silt, silt up and silt and clay, silt and clay. फिर दूसरा वाला जोन है देखिए आपका जो है जोन नंबर टू, इसमें आपका क्ले बेस वाइड टेन मीटर, ठीक। ये आपका देखिए थर्ड जोन में क्या है, zone number third, zone number third है आपका कोर्स ग्रेवल, ठीक। तो आपने तीनों जोन को लिख लिया अच्छे वे में, आप देख पा रहे होंगे, थोड़ा सा इधर वाला नहीं दिखा होगा आपको। देखिए बस आप क्वेश्चन पेपर से तीनों जोन को उतार कर यहाँ पर लिख दीजिएगा, ये वाला जोन है, ये वाला जोन है और ये वाला जोन है, ठीक। चलिए देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा मेरी तबीयत ख़राब है, ऐसा नहीं कि आज से ख़राब है, एक हफ्ते से ख़राब है, इसलिए थोड़ा सा मुझे खांसी वांसी आ रही थी, इसलिए मैं वीडियो शूट नहीं कर रहा था, लेकिन ज़्यादा दिन हो गई इसलिए मैं सोचा हूँ कि एक वीडियो डाल दूँ, ठीक। अभी हम लोग अपना सिलेबस बहुत ही अच्छे वे में कवर कर चुके हैं, ठीक। अभी आपका देखिए नोटिस आ गई हुई पच्चीस दिसंबर से सत्ताईस दिसंबर से पेपर होने वाला है, तो अभी दिसंबर दो महीने बाद आएगा, ठीक। चलिए यहाँ पर हाँ यहाँ पर आप जो है कि जो homogeneous Earthen Dam में देते थे रबल स्टोन का छः सौ एम एम ठीक, छः सौ एम एम ठीक रबल स्टोन पिचिंग, और एक था आपका चार सौ एम एम ठीक ग्रेवल सैंड, ठीक, तो वो दोनों भी आप देंगे, ठीक। तो जब आप छः सौ को बदलेंगे तो डेढ़ एम एम के करीब आएगा, ठीक, डेढ़ एम एम के करीब आएगा, तो आप उसे डेढ़ एम एम के करीब अपना सेट करेंगे, ठीक। चलिए ठीक, यहाँ से देखिए, यहाँ से आप इस, इस लाइन को यहाँ से आप ऐसे करें और ऐसे करते हुए यहाँ आ गए, ठीक। ये आपका पहला वाला बन रहा है, ठीक। अब फिर एक एम एम वाला बना लीजिए, एक एम एम ये यहाँ से एक एम एम वाला बनाइए, ठीक। फिर देखिए जैसे मैं बना रहा हूँ, यदि आप ऐसे बनाने का प्रयास करेंगे तो बहुत बेहतर होगा, ठीक। ठीक, देखिए ये बन गया। अब बस आप इसमें डॉटेड करके अपना जो है कि लिख लीजिएगा कि कौन सा मतलब क्या है। ऐसा नहीं कि मैं नहीं लिखूंगा, मैं भी अभी आपको लिख के दिखा रहा हूँ, ठीक। ठीक, चलिए मैं भी लिख कर दिखा दूँ आपको। जो ये ऊपर है आपका छः सौ एम एम थिक, छः सौ एम एम थिक रबल स्टोन, ठीक, छः सौ एम एम थिक रबल स्टोन पिचिंग, ठीक, पिचिंग। ये देखिए पुराने वाला क्वेश्चन पेपर से है, ठीक, इसे आपको याद करना पड़ेगा और याद ही करके इसे लिखना पड़ेगा। फिर अब नीचे वाले को लिख लीजिए, ये आपका था चार सौ M M thick sand gravel, ठीक।
ठीक, ये चार सौ एम थिक सैंड ग्रेवल। और ये आपका देखिए अब आपका ये पूरी तरह से बन के कंप्लीट होता है। ठीक, अब आपको केवल नीचे इसके लिखना है, इसके आपकी, क्योंकि ये डैम काफ़ी बड़ा है तो यहाँ पर आप लोग नीचे लिखेंगे। और हाँ, इसके लिखना ना भूलिएगा आप लोग, हम क्वेश्चन पेपर पर लिखते हैं तो आप क्वेश्चन पेपर पर लिखने का प्रयास ना करिएगा। ठीक, यहाँ पर आप लिखेंगे X section, X section of zone type dam. ठीक, और यहीं पर हम लोग समाप्त करते हैं और ये आपका पूरी तरह से बन के तैयार हो चुका है। बस आपको इसका इधर कॉर्नर नहीं दिखाई दे रहा है। ठीक, आप लोग इसमें आगे पीछे करके बखूबी तरीके से बना लेंगे। जय हिंद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।